दो छोटा छोटा प्लेट ले लेंगे, जिसमें ये चादर करने वाला पेंट है। हम दुकान से मांगेंगे तो आसानी से मिल जाएगा दुकान पे। हमें दो कलर रेड और दो कलर हरा, दो दो सीसी लेना है और दो मीडियम लेना है। दोनों को थोड़ा थोड़ा हम आधा आधा, एक सीसी में से आधा आधा ढार लेंगे। ढारने के बाद हम जो मीडियम ले आए हैं, उस मीडियम को भी थोड़ा थोड़ा इसमें ढार लेंगे। दोनों में ढार लेंगे अच्छे से, न ज़्यादा नहीं ढार लेंगे, पतला हो जाएगा, ज़्यादा कम भी नहीं, गाढ़ा हो जाए, मीडियम साइज़। देखिए जितना का हमने मिलाया है, इतना पतला आप भी मिला लीजिएगा। और दोनों को मिक्स करने के बाद एक उंगली से हम अच्छे से इसको पूरा मिक्स कर देंगे। अच्छे से देखिए कैसे मिक्स हो गया हमारा। और हमारे पास जो बत्ती वाला धागा आता है, हम उसको ले लेंगे, दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। हम कोई भी कलर ले सकते हैं, इसको अच्छे से इसमें मिक्स करके भिगो लेंगे और फिर हाथ से अपने गार लेंगे। देखिए कैसे गार रहे हैं, इसको कर लें, कलर इसमें ज़्यादा ना रहे, हल्का सा कलर रहे। और हम जो पेपर काटे हैं उसको बीच में हम अच्छे से रख देंगे, चारों तरफ़ से देख के कि बीच में है कि नहीं। उसके बाद हम धागा को हल्के हाथ से धीरे धीरे पूरा फैलाएँगे, ज़्यादा तेज़ नहीं, ज़्यादा ऐसे से हम इसको मारेंगे ऐसे तो फिर ये पूरा कलर लग जाएगा अच्छे से। उसके बाद से हम दूसरा पेपर जो है उसको भी हम ऐसे बिछा लेंगे बीच में, चारों तरफ़ से देख के बीच में है कि नहीं, और बीच में करके हम जो धागा रहेगा उसे अच्छे से हम गोट कर लेंगे, फैला के नहीं, गोट करके, और हल्के हाथ से इसको अच्छे से मारेंगे। ज़्यादा तेज़ी से मारेंगे तो डार्क हो जाएगा, ऐसे पता नहीं चलेगा डिजाइनिंग का, जो पतला पतला धागा का डिज़ाइन पता चल रहा है। तो इसको हम हल्के हाथ से धीरे धीरे देखिए कैसे गोट के, ऐसे गोट करके फिर आप इसको अच्छे से मार, ऐसे कर लीजिएगा, थप्पा मारिएगा, ताकि पूरा इतना पेपर सरके मत। उसके बाद से हम रेड वाला को भी ऐसे ही गोट करके धागा धीरे धीरे पूरा वो मार लेंगे अच्छे से, ताकि ये पूरा फैले नहीं। देखिए हम कैसे इसको अच्छे से मार रहे हैं कि ताकि फैले नहीं। आप चाहें तो कोई भी डिज़ाइन पेपर काट के ऐसे कर सकते हैं। इसको हम ऐसे चारों तरफ़ कर देंगे, आधा पेपर के ऊपर से करेंगे ताकि हो जाएगा। और हमारे पास ऐसे देखिए तीसरा भी जो हम लोग, आप चाहें तो दो ही ले सकते हैं, तीन भी ले सकते हैं, अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग काट के कोई भी डिज़ाइन आप ऐसे कर सकते हैं, बना सकते हैं। देखिए हम तीसरा भी इसको ऐसे ही हाथ धागा गोट करके और वो लगा रहे हैं हम ऐसे अच्छे से, ताकि चारों तरफ़ फैले मत। मैंने ग्रीन कलर लगा दिया, अब इसके ऊपर भी हम रेड लगा देंगे। इसको भी हम अच्छे से धागा बटोर के गोट करके ही चारों तरफ़ वो कर देंगे।
इसके बाद हम पेपर हटा के बीच में उसके अच्छे लगने मतलब उसका शो बन जाता है। बीच में लगाने से थोड़ा सा खालीपन दिखता है तो भरा भरा हो जाएगा। बीच में हम ऐसे लगा देंगे रेड का भी और ग्रीन का भी दोनों। और बाकी जो बचा है हमारा चारों तरफ़ हम इसको ऐसे अच्छे से ग्रीन से भी और रेड से भी दोनों हम अच्छे से पूरा थप्पा मार देंगे ताकि हल्के हाथ से ज़्यादा वो थी ना हो, गाढ़ा ना दिखे, गाढ़ा रहेगा, ज़्यादा कलर रहेगा तो इस पर पता नहीं चलेगा डिजाइनिंग का, धागा का डिजाइन। इसलिए देखिए हमने चारों तरफ़ कैसे हरा का भी और रेड का भी दोनों कलर हमने रेड ग्रीन दोनों अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ऐसे हम दोनों बना लेंगे दोनों तकिया। ये कवर है, पिलो कवर। देखिए हमने दोनों को बना लिया है, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये बहुत इजली है, आप चाहे तो बना सकते हैं, बहुत आसानी से बन सकता है ये। हम ऐसे चादर भी बना लेंगे। ये देखिए हमारा चादर है, हम इसको बना के अगले वीडियो में डाल देंगे।